Vivo Y15 call forwarding setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि Call Forwarding Setting आप कैसे कर सकते हैं वीवो फ़ोन के अंदर पे, ठीक है। तो यदि दोस्तों आपको जानना है Call Forwarding Setting यहाँ पर आपको कैसे सेट करना है, कैसे आपको जो है वो सेटिंग मिलेगा, कहाँ पर आपको जाना है, तो वो सब के लिए दोस्तों ये वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको आ जाएगा Call Forwarding Setting करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या-क्या प्रोसेस है चलिए देखते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ यदि आपको ऑनलाइन से पैसा कमाना है उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना होगा, हमें दोस्तों जाना है अपने डायलर में, ठीक है, कॉल के ऑप्शन पे। उसमें जाने के बाद दोस्तों आपको नंबर्स वगैरह यहाँ पर शो करेगा। थोड़ा सा आप नीचे में जो है स्क्रॉल डाउन करके आइए, थ्री डॉट्स में क्लिक कीजिए, कॉल सेटिंग पर जाइए। उसमें जाने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आ जाने के बाद आपको मिल जाएगा कॉल फॉरवर्डिंग का सेटिंग। तो यहाँ पर है कॉल फॉरवर्डिंग, ये है दोस्तों सिम वन के लिए और नीचे में है आपके सिम टू के लिए, ठीक है। तो चलिए सिम टू वन पर ही देख लेते हैं। कॉल फॉरवर्डिंग पर मैंने क्लिक किया। अभी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉल फॉरवर्डिंग का सेटिंग, तो कॉल सेटिंग्स एरर बता रहे, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ऑलवेज फॉरवर्ड का ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, ठीक है, ऑलवेज फॉरवर्ड। तो यहाँ पर क्लिक करके दोस्तों आप जो है नंबर को ऐड कर दीजिएगा जिस नंबर पे आप कॉल फॉरवर्ड करना चाहते हैं। तो जब आप बिज़ी रहेगा तब आप यहाँ पर कॉल फॉरवर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जब आंसर नहीं होगा, ठीक है, तो उसमें भी कॉल फॉरवर्डिंग आप ऐड कर सकते हैं। तो नंबर यहाँ पर ऐड करके टर्न ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद आते हैं व्हेन अनरीचेबल, तो यहाँ पर भी दोस्तों सेम प्रोसेस है, ठीक है। तो आपको दोस्तों कौन सा फीचर यूज़ करना है वो आप पर डिपेंड करते हैं। आप ऑलवेज फॉरवर्ड पर ही सेट करना चाहते हैं या तो फिर जब आपका बिजी आते हैं, जब आपका फ़ोन जो है अनआंसर्ड हो जाते हैं, या तो फिर जब आपका फ़ोन अनरीचेबल हो जाते हैं, ठीक है। तो उसमें दोस्तों कैसे कैसे करके आप जो है यहाँ पर सेटिंग को यूज़ करना है वो आप पर ही डिपेंड करते हैं, ठीक है। तो जो भी दोस्तों फीचर आपको यूज़ करना है, चार फीचर आपको मिल जाते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो चार फीचर में से दोस्तों कौन सा आपको यूज़ करना है, बस आप उसमें क्लिक करें, यहाँ पर नंबर ऐड कर दें, उसके बाद टर्न ऑन पे क्लिक कीजिए। तो टर्न ऑन पर क्लिक करने के बाद कॉल फॉरवर्डिंग शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो बस दोस्तों ये है कॉल फॉरवर्डिंग का सेटिंग। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.